नमस्कार दोस्तों, आइए आज जानते हैं कि आप स्टॉक्स में किस प्रकार से ऑर्डर प्लेस्ड कर सकते हैं, सारे ऑर्डर किस प्रकार प्लेस्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं, जैसे कि ये आईसीआईसीआई बैंक का हम अगर यदि परचेज करना चाहते हैं या फिर सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों सेल आपका इंट्राडे में होगा। और अगर यदि आपका डिमांड अकाउंट में पहले से पड़ा हुआ है आईसीआईसीआई बैंक का तो आप सेल कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे आपको इंट्राडे में ही ओनली सेल कर सकते हैं। शाम तक उसको स्क्वायर ऑफ करना है। तो दोस्तों आइए आप बाय में जाते हैं। दोस्तों बाय में उसी तरह आप यहाँ सिंपल है तो सिंपल को आप जैसे सिंपल है तो ये सिंपल ऑर्डर होगा। जैसे कि अभी 508 रेट चल रहा है, यदि हम 507 में ख़रीदना चाह रहे हैं या 505 में ख़रीदना चाह रहे हैं तो दोस्तों डिलीवरी में होता है क्या कि आपको इसमें मार्जिन नहीं मिलेगा। तो डिलीवरी में जितना आपका फंड बैलेंस है उतना का ही आप परचेज कर सकते हैं। और अगर यदि इसको इंट्राडे कर देते हैं तो दोस्तों इसमें लीवरेज मिल जाता है। लगभग दोस्तों लीवरेज आपका इसमें बीस गुना से बीस बीस गुना लगभग लीवरेज मिल जाएगा। यानी कि यदि आपका एक हज़ार फंड है तो आप बीस हज़ार का इंट्राडे में ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों ये इंट्राडे यहाँ से अगर यदि आप स्टॉप लॉस और टारगेट सेट करना चाहते हैं तो यहाँ सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको हम बाद में बताते हैं। दोस्तों ये आ जाते हैं। अब अगर यदि इसको नहीं सेट करना है तो इसको लिमिट में कर देना है और इसको यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप रिव्यू में जाने से आपका दिखाएगा। क्वांटिटी आपको यहाँ पर डालना है, एक है, इसको मान लीजिए यदि हम दस लेना चाहते हैं तो यहाँ दस डाल सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर। तो इसको आप अगर यदि इसमें करते हैं तो ये स्टॉप लॉस लगाते हैं तो ये OCO में चल जाएगा दोस्तों। तो इसको सिंपल में ही रहने देते हैं अभी, OCO के बारे में बाद में बताएंगे। तो दोस्तों ये सिंपल में अगर यदि आपका जितना फंड है उतना में यदि आप खरीदना चाह रहे हैं तो क्वांटिटी दस डाल दिए। तो अगर यदि पाँच सौ पाँच का रेट देंगे तो पाँच हज़ार पचास रुपया इसमें चाहिए, तब ये परचेज हो जाएगा, तो ये ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। और इंट्राडे में करते हैं तो इसमें आपका ये लीवरेज बीस गुना मिल जाता है। तो दोस्तों इसको अगर यदि नॉर्मल में डिलीवरी में करते हैं दोस्तों, डिलीवरी यानी कि अब अपना या आपका ये डीमैट अकाउंट में आ जाएगा। आज अगर यदि परचेज करते हैं तो कल आपका ये डीमैट अकाउंट में आ जाएगा। तो ये नॉर्मल शेयर परचेजिंग हुआ। इसको यहाँ रिव्यू में चल जाते हैं दोस्तों, ये देखिए आ गया। इसको बाय कर देंगे तो ये ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। तो उसके लिए हमारा फंड बैलेंस भी होना चाहिए पाँच हज़ार पचास रुपया दोस्तों। तो इस प्रकार से यहाँ बाय कर देंगे तो ये ऑर्डर हो जाएगा। अब दोस्तों आते हैं सिंपल के बाद आता है दोस्तों, आता है कवर ऑर्डर। कवर ऑर्डर यानी कि दोस्तों इसमें आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर यदि ऑर्डर टाइप यहाँ पर मार्केट है तो हम इसको लिमिट कर सकते हैं, यानी कि जो रेट रेट में हमको परचेज करना है वो रेट को हम यहाँ डालेंगे।
दोस्तों यहाँ पर दिया है बाय प्राइस, अगर यदि हम पाँच सौ पाँच का डाल रहे हैं तो यहाँ पाँच सौ पाँच हो गया। अब दोस्तों यहाँ है स्टॉप लॉस, अगर यदि हम स्टॉप लॉस सेट करना चाहते हैं, इसमें मान लीजिए पाँच सौ पाँच में हम खरीदे और स्टॉक आ गया पाँच सौ पर, तो दोस्तों अब हमको और लॉस अगर यदि हमको नहीं लेना है तो यहाँ क्या करना है दोस्तों, स्टॉप लॉस में अपना पाँच सौ का रेट यहाँ पर सेट कर देना है दोस्तों। ये हो गया। उसके बाद दोस्तों ये प्रोडक्ट इंट्राडे है, इंट्राडे आपका कवर ऑर्डर में इंट्राडे ही ऑर्डर प्लेस होगा, जो कि आपका तीन सवा तीन बजे तक आपका ये स्क्वायर ऑफ आपको करना होगा, नहीं तो अपस्टॉक्स के द्वारा ये आपका स्क्वायर ऑफ कर दिया जाएगा, जिसका कुछ चार्ज भी आपको लगेगा। तो दोस्तों ये हो गया। अब इसको यहाँ रिव्यू में जाके आप आ, और यहाँ पर बाय नाउ कर देते हैं तो आपका ये ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका CO हो गया। अब दोस्तों आते हैं OCO में। OCO में दोस्तों आने के बाद यहाँ लिमिट में ही खरीदना है या मार्केट में अगर यदि एस एल एम या मार्केट रेट में खरीदना चाहते हैं तो इसमें आना है, लिमिट में खरीदना है तो इसमें आना है दोस्तों। तो अब बाय प्राइस डालना है दोस्तों। बाय प्राइस मेरा वही रहेगा पाँच सौ पाँच में अगर यदि खरीदना या छः में खरीदना चाहते हैं छः डालेंगे या बाय प्राइस में वो डाल दिए। उसके बाद टारगेट सेल, अगर ये दोस्तों हमको टारगेट इसमें OCO में क्या होता है दोस्तों, ये आपका टारगेट भी सेट हो जाएगा और स्टॉप लॉस भी सेट हो जाएगा दोस्तों। इसी को यहाँ पर दोस्तों यहाँ डाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको डालना है टारगेट, अगर कितना में हमको इसको सेल करना है। तो दोस्तों हमको यदि सेल करना है पाँच सौ पंद्रह में, और अगर यदि मार्केट नीचे गिरता है दोस्तों, अगर यदि नीचे गिरता है मान लीजिए पाँच सौ पाँच सौ से नीचे आने लगा, या फिर हमको पाँच सौ तक का ही स्टॉप लॉस लगाना है, तो यहाँ पर हम पाँच सौ डाल दिए, ये हो गया दोस्तों। और ये है trailing trailing S L stop loss, यानी कि दोस्तों इसमें ट्रेलिंग है, जैसे कि मार्केट आपका इस शेयर का प्राइस अगर यदि ऊंचा उठता है तो आपका स्टॉप लॉस भी ऊपर हो जाएगा दोस्तों। जैसे कि अभी आपका दोस्तों ये है 500 में है, तो अगर यदि एक पॉइंट ऊपर उठता है तो दोस्तों आपका स्टॉप लॉस भी एक पॉइंट ऊपर हो जाएगा। यदि 500 में है तो स्टॉप लॉस 501 हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ ट्रेलिंग भी आप सेट कर सकते हैं दोस्तों। ये हो गया दोस्तों। अब इंट्राडे में ही आपका होगा ये और CO ऑर्डर भी इंट्राडे में होगा दोस्तों। ये आप रिव्यू में आ जाते हैं, उसके बाद यहाँ बाय कर देने से आपका ये ऑर्डर प्लेस्ड हो जाएगा। और जैसे पाँच सौ पाँच में आपका ये आएगा आईसीआईसीआई बैंक का प्राइस, आपका वो स्कूटेड हो जाएगा। तो अब देख दोस्तों, अब आते हैं यहाँ पर और एक ऑर्डर है AMO। AMO है दोस्तों, आफ्टर मार्केट ऑर्डर है दोस्तों ये। इसमें आपका ये मार्केट से जैसे कि दोस्तों नौ बजे मार्केट ओपन होता है, नौ बजे होता है तो दोस्तों वो नौ बजे ही आपका ये ऑर्डर स्कूटेड हो जाएगा। तो इसको इसके लिए आपको पहले से ही ऑर्डर लगा के रखना होगा दोस्तों। यही है AMO.
तो इस प्रकार से आप इसमें ऑर्डर लगा सकते हैं किसी भी। उसी प्रकार दोस्तों आप सेल में भी कर सकते हैं। सेल में तो ये तो नॉर्मल में आपका सेल होगा नहीं, तो आपको इंट्राडे में सेल करना होगा या फिर कवर ऑर्डर OCO लगा सकते हैं, AMO। मान लीजिए दोस्तों सिंपल में यदि हम मार्केट है, मान लीजिए दोस्तों इसका भी गिरेगा भाव, तो यदि हम तो उसको OCO में लगाते हैं या सिंपल में ही लगाते हैं दोस्तों। सिंपल में किस प्रकार आप सेल कर सकते हैं दोस्तों। इंट्राडे में आप लिमिट में यदि सेल करना चाहते हैं, जैसे दोस्तों अभी 509 में चल रहा है, यदि हमको 510 में सेल करना है दोस्तों इंट्राडे में 510 में यदि हमको सेल करना है और उसके बाद दोस्तों यदि रेट अभी गिर रहा है मान लीजिए, तो 510 में हम यदि इसको परचेज कर लेते हैं और 500 में यदि बेचना चाहते हैं दोस्तों, तो उसको यहाँ पर आप इसको यहाँ रिव्यू में जाके सेल कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको 10 क्वांटिटी डाल देते हैं, यहाँ पर रिव्यू में जाके आप इसको सेल कर सकते हैं। फिर नीचे रेट जैसे आएगा, यदि 500 तक आता है तो अपना से इसको एग्जिस्ट कर सकते हैं, या नहीं तो फिर OCO में आप ऑर्डर प्लेस्ड कर सकते हैं दोस्तों। जैसे ये हो गया तो दोस्तों अब यहाँ टारगेट बाय, तो दोस्तों अगर यदि रेट यदि देख रहे हैं हम गिर रहा है तो उसको क्या करना है, यदि हमको लग रहा है कि 500 तक रेट जाएगा तो यहाँ हम टारगेट 500 सेल कर देंगे। ये दोस्तों सेल साइड में हो गया। अब स्टॉप लॉस दोस्तों अगर यदि मार्केट ऊपर चल जाता है, शेयर का प्राइस यदि ज़्यादा चल जाता है तो हम कितना तक इसको सेल कर देंगे दोस्तों, 515 यहाँ सेट कर देते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों जैसे 515 से यदि ऊपर जाएगा तो मेरा ये स्टॉप लॉस टच करेगा और मेरा ये सेल हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से सेल साइड में कर सकते हैं।